Jay Shri Krishna Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और ठाकुर जी की कृपा आप सब पर बनी रहे और आप सब यूँ ही हंसते मुस्कुराते रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी कर दें और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करती हूँ आज की वीडियो। तो आज की वीडियो भी Janmashtami पर ही लेकर आई हूँ मैं। Janmashtami से रिलेटेड कुछ ऐसे उपाय बताऊँगी जो आपके लिए बहुत ही लाभकारी होंगे। तो चलिए बताऊंगी किस लिए हमें कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे हमारी कौन सी मनोकामना पूर्ण होगी। तो शुरू करते हैं। Janmashtami का त्यौहार 18 और 19 अगस्त को मनाया जाएगा। इस साल Janmashtami पर बेहद शुभ संयोग बन रहा है। जानते हैं Janmashtami के शुभ योग और उपाय। <clears throat> Janmashtami का त्यौहार 18 और 19 अगस्त को ही मनाया जाएगा। सालों वर्ष पूर्व माता देवकी और वासुदेव ने आधी रात को मथुरा की जेल में एक बालक को जन्म दिया था। ये भगवान विष्णु का आठवां अवतार श्री कृष्ण थे। भादो माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में कान्हा ने जन्म लिया था। हर साल कृष्ण जयंती पर कान्हा का बाल स्वरूप की पूजा की जाती है। इस साल Janmashtami पर बेहद वृद्धि और ध्रुव संयोग का संयोग बन रहा है, जो इस दिन का महत्व बढ़ा रहे हैं। वृद्धि योग में कान्हा के साथ माँ लक्ष्मी स्वरूप राधा रानी की पूजा से घर में सुख समृद्धि का वास होता है। आइए जानते हैं Janmashtami के शुभ योग और उपाय। कृष्ण Janmashtami के योग सतारह सॉरी सत्रह अगस्त को आठ बजकर सत्तावन मिनट से वृद्धि योग आरंभ होगा, जो अठारह अगस्त को रात आठ बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। वहीं ध्रुव योग अठारह अगस्त को आठ बजकर इकतालीस मिनट से शुरू होकर उन्नीस अगस्त को आठ बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इन शुभ योग में राधा कृष्ण की पूजा से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होगी। कृष्ण Janmashtami उपाय। तो चलिए अब हम उपाय के बारे में जान लेते हैं कि हमें कृष्ण Janmashtami पर कौन-कौन से उपाय किस लिए हमें करने चाहिए। तो पहला उपाय घर में बरकत के लिए हमें करना चाहिए। चलिए जानते हैं क्या है। कान्हा की पूजा में इस दिन एक पान का पत्ता श्री कृष्ण को अर्पित करें। इसके बाद इस पत्ते पर रोली से श्री यंत्र लिखें और तिजोरी या फिर धन के स्थान पर रख दें। कहते हैं इससे कभी दरिद्रता नहीं आती, धन में बढ़ोतरी होती है। संतान, तो चलिए जानते हैं निसंतान दंपति Janmashtami के दिन घर पर गाय या बछड़े की मूर्ति लाए कान्हा के साथ, इनकी भी विधिवत पूजा करें। मान्यता है कि इससे संतान सुख प्राप्त होता है, साथ ही संतान पक्ष की परेशानियां भी दूर होती हैं। आमदनी, अगर हमें आमदनी नहीं हो रही है तो चलिए आमदनी के बारे में जानते हैं कि हमें कौन सा उपाय करना चाहिए। तो नौकरी में पदोन्नति और आमदनी में बढ़ोतरी की इच्छा पूर्ति के लिए Janmashtami पर सात कन्याओं को खीर या फिर सफ़ेद मिठाई बांटें। ये उपाय Janmashtami के बाद लगातार पाँच शुक्रवार तक करें, उससे आपको फल मिलेगा। केसर चंदन, अब चलिए जानते हैं केसर चंदन से हमारी क्या मनोकामना पूर्ण होगी। तो Janmashtami पर केसर या चंदन में गुलाब जल मिलाकर तिलक लगाएं, साथ ही गोपी चंदन से कृष्ण जी का श्रृंगार करें। या जैसे आपके घर में लड्डू गोपाल हैं तो अपने लला का श्रृंगार करें गोपी चंदन से Janmashtami के दिन। मान्यता है इससे घर में सुख समृद्धि आती है और माँ लक्ष्मी की कृपा से धन की कभी भी कमी नहीं होती है। नारियल और बादाम का उपाय, तो चलिए जानते हैं नारियल और बादाम से क्या हमारी मनोकामना पूर्ण होगी। तो Janmashtami की से शुरू करें, Janmashtami के दिन से सत्ताईस दिन लगातार नारियल व बादाम किसी कृष्ण मंदिर में चढ़ाने से सभी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं। यदि पैसे की समस्या चल रही है तो Janmashtami पर सुबह स्नान आदि करने के बाद राधा कृष्ण मंदिर जाकर दर्शन करें व पीले फूलों की माला अर्पित करें, इससे आपकी परेशानी कम हो सकती है। चलिए अब जानते हैं कैसे करें अभिषेक लड्डू गोपाल का, कान्हा जी का। तो Janmashtami पर दक्षिणाव्रती शंख में जल भरकर भगवान श्री कृष्ण का अभिषेक करें। इस उपाय से माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। ये उपाय करने वाले की हर इच्छा पूरी हो सकती है। और चलिए ऐसे जपें तुलसी माला। कृष्ण मंदिर जाकर तुलसी की माला से नीचे लिखे मंत्र, मतलब तुलसी माला से ग्यारह माला का जाप करें। इस उपाय से आपकी हर समस्या का समाधान हो सकता है। और माला का जप करते हुए मंत्र बोलें, क्ली कृष्णाय वासुदेवाय हरि पारमत परमात्माय प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। तो इस मंत्र का आप ग्यारह माला जप करें, इससे आपकी हर परेशानी दूर हो सकती है।
ऐसे करें माता लक्ष्मी और कृष्ण दोनों को प्रसन्न। भगवान श्री कृष्ण को पीताम्बरधारी भी कहते हैं, जिसका अर्थ है पीले रंग के कपड़े पहनने वाला। Janmashtami पर पीले रंग के कपड़े, पीले फल, पीला अनाज दान करने से भगवान श्री कृष्ण व माता लक्ष्मी दोनों प्रसन्न होते हैं। Janmashtami की रात 12 बजे भगवान श्री कृष्ण को केसर मिश्रित दूध से अभिषेक करें तो जीवन में सुख समृद्धि आने के योग बन जाते हैं। Janmashtami को शाम के समय तुलसी को गाय के घी, तुलसी में गाय के घी घी का दीपक जलाएं और ओम वासुदेवाय नमः मंत्र बोलते हुए तुलसी की 11 परिक्रमा करें। तो इस प्रकार आप Janmashtami.